नमस्कार, मेरा नाम है shivamkumarlotusway और मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ the village song. यह एक पोएम है जिसे लिखा है sarojini naidu जी ने। सबसे पहले हम इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे, the village song. Village को हिंदी में गांव या फिर ग्रामीण कहा जाता है और सॉन्ग को हिंदी में गीत या फिर गाने कहा जाता है। तो इस लेसन के टाइटल का मीनिंग होगा गांव के गाने या फिर ग्रामीण गीत। अब हम पोएटेस sarojini naidu जी के बारे में जानेंगे। sarojini naidu. sarojini naidu जी का बर्थ हुआ था थर्टीन्थ ऑफ मार्च 1879 में और इनकी मृत्यु हुई थी सेकेंड मार्च 1949 में। sarojini naidu political activist, freedom fighter और इंडियन इंग्लिश पोएट थी। sarojini naidu जी को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। sarojini naidu ji Indian National Congress की पहली महिला प्रेसिडेंट थीं और यूनाइटेड प्रोविंस, जिसे आज उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है, वह उसकी पहली गवर्नर भी थीं। अब हम बात करेंगे sarojini naidu जी के कुछ बहुत ही फेमस वर्क्स के बारे में, जैसे in the bazaars of Hyderabad, palanquin bearers और इंडियन वीवर्स। ये इनके कुछ बहुत ही फेमस वर्क रहे। अब मैं आपको ये पोयम बेहद सरल व आसान शब्दों में एक्सप्लेन करूंगा। पोयम को समझने से पहले हम कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स देखेंगे, जैसे ग्रीव। ग्रीव का मतलब होता है दुखित होना या फिर शोक पहुंचाना। फोर्थ का मतलब होता है सामने की ओर। Honey child, honey child, whither are you going? Would you cast your jewels all to the breezes blowing? Poem की शुरुआत एक माँ से होती है जो अपनी बच्ची को समझा रही है। वह ये कहती है, प्यारी बच्ची, प्यारी बच्ची, तुम किधर जा रही हो? विदर का मतलब होता है किधर। क्या तुम अपने सारे गहने बहती हवा में फेंक दोगी? इन पंक्तियों में एक माँ चिंता के साथ अपनी बच्ची से पूछ रही है, क्या तुम गैर जिम्मेदार बनी रहोगी? भारतीय संस्कृति में जब एक बच्ची का जन्म होता है तो उसके विवाह से पहले ही उसके घर वाले उसके लिए गहने बनवा देते हैं ताकि विवाह के समय कोई भी समस्या ना आए। और गहने इसलिए भी पहले बनवा दिए जाते हैं क्योंकि उस समय सोना सस्ता होता है और बाद में हमेशा सोने के भाव बढ़ते ही हैं। गहनों का हवा में फेंकना यह बताता है कि बच्ची का रवैया गैर जिम्मेदार है। Would you leave the mother who on golden grain has fed you? Would you grieve the lover who is riding for to wed you? क्या तुम अपनी माँ को छोड़ दोगी जिस माँ ने तुम्हें सुनहरा अनाज खिलाया? क्या तुम अपने प्रेमी को दुख पहुंचाओगी जो प्रेमी तुमसे शादी करने के लिए घुड़सवारी करके आ रहा है। यहाँ पर गोल्डन ग्रेन का मतलब है अच्छा खाना। एक माँ चिंता के साथ अपनी बच्ची से यह पूछ रही है कि क्या तुम अपनी माँ को छोड़ दोगी जिस माँ ने तुम्हें बचपन से पाला और अच्छा खाना खिलाया। आगे माँ उसे उसकी प्रेमी की दुहाई देती है जो घुड़सवारी करके उससे शादी करने के लिए आ रहा है। यह पोएम का फर्स्ट स्टेंजा था। यह पोएम सवाल और जवाब के लहजे में लिखी गई है। यहाँ पर एक माँ अपनी बच्ची से प्रश्न करती है। अगले स्टेंजा में अब एक बच्ची जवाब देगी। बो शब्द का मतलब होता है शाखा या फिर डगाल। आइल शब्द का मतलब होता है टापू या फिर द्वीप। ग्लिसन शब्द का मतलब होता है चमक धमक या फिर झिलमिलाना। Mother mine, to the wild forest I am going, where upon the champa boughs the champa birds are blowing. मेरी माँ, मैं जंगली जंगल में जा रही हूँ जहां पर चंपा के डगालों पर चंपा की कलियां खिल रही हैं। इन पंक्तियों से हमें यह समझ में आता है कि बिटिया प्रकृति के करीब जाना चाहती है जहां पर चंपा की कलियां खिल रही हैं, यानी कि बिटिया नवजीवन को महसूस करना चाहती है। To the koel haunted river isle where lotus lilies glisten, the voice of the fairy folk are calling me, oh listen. यानी माँ मैं कोयल के हॉन्टेड, हॉन्टेड का मतलब होता है भूतिया, भूतिया नदी के टापुओं पर जाऊंगी जहां पर लोटस और लिली के फूल झिलमिला रहे होंगे। यहाँ पर कोयल हॉन्टेड रिवर आइल से मतलब है कि बिटिया उन अनछुई जगहों पर जाना चाहती है, उन्हें महसूस करना चाहती है जहां पर कोई आता जाता नहीं है। फेरी फोक्स आर कॉलिंग यानी परियों के लोक गीतों की आवाजें मुझे बुला रही है, ओ सुनो। इन लाइन से पोएट ने एक लड़की के मन में क्या विचार उठ सकते हैं इसे फैंटेसाइज करने का प्रयास किया है। परियों का उल्लेख हमें पौराणिक गाथाओं और लोक कथाओं में मिलता है। परियों के पास जादुई शक्तियां होती हैं और उनके पास तितली या फिर ड्रैगन फ्लाई जैसे पंख होते हैं जिनसे वह एक जगह से दूसरी जगह उड़ सकती है। बिटिया को ऐसा लग रहा है कि परियों के लोकगीत उसे बुला रहे हैं। इस स्टेंजा में तीन तरह के फूलों का जिक्र हुआ है। पहला चंपा, दूसरा लोटस और तीसरा लिली। चंपा से बहुत ही सुगंधित खुशबू आती है, जबकि लोटस और लिली पानी में खिलते हैं। क्योंकि यहाँ पर टापू की बात हो रही है, इसीलिए यहाँ पर लोटस और लिली का जिक्र किया गया है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर। लेजर का मतलब होता है खाली समय या फिर फुर्सत। लूम शब्द का मतलब होता है जुलाहों के बुनने का राज।
या फिर इसे करघा भी कहा जाता है। हर्थ का मतलब होता है सिगड़ी या फिर चूल्हा। Honey child, honey child, the world is full of pleasures of bridal songs and cradle songs and sandal scented leisure. In lines में माँ कहती है, प्यारी बच्ची, प्यारी बच्ची, ये दुनिया पूरी मनोरंजनों से भरी है। ये दुनिया विवाह गीत और पालनों के संगीत से भरी हुई है और भरी हुई है फुर्सत के चंदन की खुशबू से। क्रैडल शब्द का मतलब होता है पालना और क्रैडल सॉन्ग्स को लोरियां भी कहा जा सकता है। इन लाइंस के जरिए एक माँ अपनी बेटी को यह समझाने की कोशिश कर रही है कि ये दुनिया मनोरंजन और आनंद से भरी हुई है। यहाँ पर विवाह गीत और लोरियां गाई जाती हैं, यानी कि बहुत खुशनुमा माहौल होता है और यहाँ पर आराम भी चंदन की खुशबू जैसा महकता है, सुगंध देता है, यानी कि तुम्हें इस दुनिया में आराम करने के लिए मिलेगा। असल में यहाँ पर माँ बेटी के जंगल जाने वाली बात को काउंटर करते हुए कह रही है, क्योंकि जंगल में आराम नहीं मिलता, वहां पर हर पल जद्दोजहद से भरा रहता है। Your bridal robes are in the loom, silver and saffron glowing. Your bridal cake are on the hearth, oh whither are you going. यानी तुम्हारी शादी का जोड़ा, तुम्हारी शादी की पोशाक करघे में है, चांदी और केसरिया चमक रहे हैं। तुम्हारे शादी का केक सिगड़ी पर है, ओ तुम कहाँ जा रही हो। लूम, जिसे करघा भी कहा जाता है, एक मशीन होती है जिससे कपड़ा बुना जाता है और प्रिंट किया जाता है। शादियों में चमकते और आकर्षित करते हुए रंगों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि लोगों का ध्यान खींचा जा सके, इसलिए यहाँ पर चांदी और केसरिया रंग की बात कही जा रही है। तुम्हारी शादी की पोशाक करघे में है और तुम्हारी शादी का केक सिगड़ी पर है। इन चीजों से यह मतलब है कि शादी की तैयारियां अब लगभग पूरी हो चुकी है और तुम कहाँ जा रही हो। अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेंजा पर। कैडेंसेस का मतलब होता है धुन, लय या फिर आरोह अवरोह, और फेरी फोक का मतलब होता है परियों के लोकगीत। The bridal songs and cradle songs have cadences of sorrow, the laughter of the sun today, the wind of death tomorrow. यानी विवाह गीत और पालनों के संगीत में दुख, संताप की धुनें हैं। आज सूरज की हंसी, उसका लाफ्टर आने वाली दिन की मृत्यु की हवा है। इन लाइन से बेटी अपने माँ के तर्कों का विपरीत जवाब देती है। बेटी ये कहती है कि उसे विवाह गीत और पालनों के संगीत में दुख दिखाई पड़ता है। उसे सूरज की हंसी आने वाले दिन की मृत्यु की हवा जैसी लगती है। असल में बेटी यहाँ पर यह कहना चाहती है कि जरूरी नहीं कि वह शादी करके, बच्चे पैदा करके, माँ बन के खुश रह सके। हो सकता है कि जो चीजें अभी अच्छी दिखाई दे रही हैं वह असल में न हो। Far sweeter sound the forest notes where forest streams are falling. O mother mine, I cannot stay, the fairy folk are calling. यह पोएम की लास्ट लाइंस हैं। इसमें बिटिया ये कहती है, जंगलों की मधुर आवाज कहीं अधिक मीठी है जहां पर जंगलों के झरने गिर रहे हैं। ओ मेरी माँ, मैं रुक नहीं सकती, मुझे परियों के लोकगीत बुला रहे हैं। माँ के समझाने के बाद भी बेटी वही बात दोहराती है कि उसे उसकी असली खुशी प्रकृति के बीच मिलेगी। वह जंगलों में घूमना चाहती है, वह दुनिया को जानना चाहती है, वह नए अनुभवों को महसूस करना चाहती है और इसलिए वह कहती है कि मैं रुक नहीं सकती, मुझे परियों के लोकगीत बुला रहे हैं। दोस्तों, ये था इस पूरी पोएम का एक्सप्लेनेशन। आशा करता हूँ कि आपको ये पोएम आसानी से समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने आसपास सफाई बनाए रखें और एक पेड़ ज़रूर लगाएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।